तो ये वीडियो है उन सेलर्स के लिए जो फ्लिपकार्ट पर सेलर है या फिर 2024 में फ्लिपकार्ट पर सेलर बनना चाहते हैं और ये वीडियो आप लोगों को शेर करनी है ऐसे ही लोगों को जो फ्लिपकार्ट में सेलिंग या बाइंग दोनों चीजे करते हैं क्यों क्यों कि बायर और सेलर दौनों के लिए ये वीडियो इंपोर्टेंट रहने वाली है वीडियो में क्या रहने वाला है आपने थमनेल में देख लिया होगा वो है सेल्स कैलेंडर पूरे साल बर हम परिशान रहते हैं वैस सर कौन सी सेल अब आने वाली है ऐस सेलर सबसे पहले मैं बात क चलता है और सेलर को कुछ दिन पहले पता चलता है ये वीडियो बायर और सेलर दौनों के लिए होने वाली है वह शेयर कर देना आप लोगों से मेरी ये हैल्प चाहिए मुझे बाकी वैलकम टो रिशी कॉमर्स एम रिशी सीधे वीडियो को स्टार्ट करूंगा पूरा कैले ये भी डाल दूँगा आप जब चाहे तब इसको देख सकते हैं तो चलिए ये मैंने ओपन कर लिया है फ्लिपकार्ट सेल्स कैलेंडर अब इसमें मैं पहले आपको कुछ तंसन कंडिशन बता दूँ सबसे पहले जो यहाँ पर मैंने फोटो लगा रखी क्योंकि ये पीडि यहाँ पर है ये exact date कई बार मतलब जो है वो match नहीं करेगी क्योंकि simple सी चीज है जो भी flip card जैसे sale जब भी announce करता है तो वो competition को देख के करता है कि Amazon कप कर रहा है मीशो कप कर रहा है उसको देख के आसपास उसकी date एक दो दिन इधर उदर shift कर लेता है बट आसपास इसी के रहन आने वाली है तो चलिए हम लोग इसको directly start करेंगे तो सबसे पहले 2024 आने वाला है सुपर सेवर डेज सबसे पहले आने वाली है एक जन्वरी से चार जन्वरी तक उसका कुछ इस टाइप का poster रहता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि expected to offer great discount on grocery item, tv, home, kitchen and appliances, fashion and beauty, you can get 80% sale discount and 10 percent of using selected banker तो यह buyer के prospectives है वागी seller के prospectives है आप समझ सकते होगी इन सारी categories में sale आने वाली है दूसरी sale जो रहेगी वो बिग बचत धमाल की रहेगी तो बिग बचत धमाल जो है वो 6 January से 8 January को रहने वाली है बिग बचत धमाल एक ऐसी sale है जैसे यह big super saver days और बिग बचत धमाल यह को एक sale आ जाएगी आपकी one might be able to save big during this sale तो obviously यह buyer के prospectives से है seller के prospectives से हम इसमें participate कर सकते हैं उसके बाब big saving days भी flip card कई बार ले क्या आता big saving days एक बहुत बड़ी जिसको की PhD sale बोलते हैं यह बहुत बड़ी sale है flip card की यह 15 January से 20 January को रहने वाली है इसके लिए आप चाने तो पहले participation कर सकते electronics की sale आने वाली है 24 जन्वरी से 30 जन्वरी तक जिसमें कि सिर्फ electronic items के लिए sale रहने वाली है तो यह भी एक बहुत important sale रहने वाली है तो जैसे मैंने इन 3 sale के बारे में बताया है यह थोड़ा unique sale है इसके अलावा end of season sale जब season खतम होने वाला होता है जैसे आभी winter season खतम साल जो मैंने पीछे बताया था तीन फरवरी से 5 फरवरी को एक और रहेगी उसके बाद वैलेंटाइन डे का क्रेज शुरू हो जाता है वैलेंटाइन डे पे फ्लिप हार्ट सेल निकालती है फ्लिप कार तो यह छे फरवरी से 12 फरवरी को expected है इस साल मतलब 2024 में उसके बाद ग्रेंड फरनीचर सेल की बात करो जो फरनीचर या लार्ज कैटेगरी में है तो 10 फरवरी से 14 फरवरी तक यह रहने वाली इसमें क्या होता है एक्ट्वल में जैसे फरनीचर सेल मोबाइल सेल इनकी अलग से सेल आती है तो उसमें क्या होता है कि आपको अलग से प्रमोशन क के जो कोड हैं वो दिये जाएंगा आप करिए प्लस बायर्स को दिखाए जाता है कि बहुत अच्छा यहां पर सेल आने की उन्जाइस रहती है उसके बाद यह 10 फरवरी से 14 फरवरी एक्सपेक्ट की जा रही है फरनीचर सेल जो मैंने बताएगी उसके बाद कूलिंग डेज क करके एक फेस्टिबल आता है फ्लिपकाट का मलब सेल इवेंट रहता है तो उसमें आपको पता है जो चीज़े कूलिंग करती है उन पे सेल रहती है तो 17 फरवरी से लेके 14 24 फरवरी के बीच में एक्सपेक्ट की जा रही है डेट आगे कभी पीछे यहां पर रहेगा और मै फ्लिपकाट पर बता दूँ आप लोगों को कि फ्लिपकाट कभी भी आपको यह नहीं बोलेगा कि फ्लिपकाट कूलिंग डेज आ रही है 17 फरवरी से 24 फरवरी तक का उप्टिन करो या पाटिस्पेट करो एज अस सेलर आपको क्या करना रहता है फ्लिपकाट पूरे महीने है निकाल देता है तो आप पूरे महीने में पाटिस्पेट करते हैं जब जब सेल होती है फ्लिपकाट खुद्बखँद आपके सेल में पाटिस्पेट करवा देता है आप मेरे टीम को कॉंटेक कर सकते हैं First कमेंट और डिस्क्रिप्शन में लिंक है वो आपको Free Of Course guide कर दें और आपका sale participation भी करवा देगी चलिए आगे बढ़ते हैं electronic sale उसके बाद रहने वाली है 24 फरवरी से लेके 28 फरवरी तक ये मैंने जैसे बताया था पीछे आपका furniture का था ये electronics category पे ये sale expect की जा रही है उसके बाद grand furniture की sale ये 23 फरवरी से 28 फरवरी को expect की जा रही है जैसे ये वाल इसके बाद again summer saver days ये भी है बहुत important sale है flipcard की summer की सबसे बड़ी sale है मेरे साब से तो summer saver days आएंगे जो कि 13 अप्रेल से लेके 17 अप्रेल तक expect की जा रही है और इसका promotion भी बहुत धमाकेदार तरीके से होता है अगेन फिर big saving days आएगा जो की 4 माई से 10 माई तक expected है अगेन बिग बचत दमाल जो की 19 माई से किस माई तक expect की जा रही है अगेन electronic sale जो की 23 माई से लेके 31 माई तक expect की जा रही मतलब अब हाट गर्मी आ चुकी ठीक है उसके मतलब माई का महीना चल रहा है 31 माई तक हम पहुच गए है अब माई के बाद जून में आ जाते हैं तो end of season sale अगेन गर्मियां धीरे धीरे खतम होनी शुरू हो जाती तो end of season sale, season end होने का अगेन एक sale आती जो कि 1st June से लेके 6 June तक यहां expect किया जा रहा है अगेन big saving day जो की 10 June से लेके 14 June तक होगा grand home appliance sale तो अगर आप home appliances में deal करते हो कुछ इस type के जो भी home appliances है तो 18 June से लेके 22 June तक expect की जा रही है फिर big budget अथमाल एंड जो की 25 जून से लेके 25 जू सकते हैं plus obviously आप download कर सकते हैं WhatsApp channel पर मैं update कर दूँगा चलिए almost June में हम लोग यहां पहुंच चुके हैं big budget धमाल फिर से यहां पर एक sale आईगी जो की रहेगी 1st July से लेके 3 July तक big saving days मैंने आपको बताया था बहुत बड़ी sale होती flip card की हर बार आती है मदब regularly आती रहती है कुछ sale आप common नाम देखोगे flip card के तो यह 15 जुलाई से 19 जुलाई को expect की जारी है अब उसके बाद जुलाई के बाद अगस्त है तो obviously इंडिपेंडेंस डे एडिशन आने शुरू हो जाते हैं इसके बाद तो big saving days again आएगा flip card का जो की इंडिपेंडेंस डे के लिए sales और रहेंगी तो 4 अगस्त से लेके 9 अगस्ता के रहने वाली है तो देखो यहाँ पर symbols of fund आपको क्या करना है जब भी sale आने वाली है आपको पता है जो भी date मैंने आपर बता रही है 15-20 दिन पहले से ही आप उसके according अपना stop change आपको करना है बाकी मैं time to time whatsapp channel पर या आप लोगों को update करी द अमाल फ्लिपकार्ट ने डाला इस बार 11 अगस्त से लेके 13 अगस्त को यह expect किया जा रहा है चलिए आगे बढ़ते हैं अब mobile के लिए भी एक अलग sale यहां पर फ्लिपकार्ट ने last year भी announce करी थी अभी इस दोजा 24 के लिए भी expected है month end mobile fest के नाम से है 25 अगस्त से लेके 31 अगस् monsoon days sale जो की 26 अगस्त से लेके 31 अगस्त तक expect की जा रही है उसके बाद रक्षावंदन का time आ जाता आपको पता है तो फ्लिपकार्ट रक्षावंदन sale जो की 30 अगस्त के आसपास यह expect की जा रही है again home appliances में sale आईगी जो की 7th September से लेकी 11 September तक रहने वाली है अब देखो यह मैं flip card के point of view से बात कर रहा हूँ Amazon और मीशो का भी इसके आसपास ही रहेगा अगर आप चाहते हैं उनके लिए मैं specific video बनाओ तो आप मीशो पर चाहते हो तो मीशो कॉमेंट कर सकते हो Amazon पर चाहते हो तो दौनों पर चाहते हो तो दौनों पर कॉमेंट कर सकते हो अगर मुझे किस से उन पर एक sale specific रहती है 17 September से 11 September को इस 2024 में expect की जा रही है उसके बाद तो भाई धमाकेदार the big billion day sale आपको भी पता है कि इतनी बड़ी sale रहती है और साल के सबसे बड़ी sale रहती है expect किया जा रहा है इस बार की 3 October से 10 October के बीच में रहेगा बट मतलब start होगा इसकी date कभी भी fix नहीं बता सकते हैं यह 10 दिन पहले या 10 दिन बाद भी जा सकता है वैसे तो 10 दिन बाद ही जाएगा पहले नहीं September में नहीं आएगा October के टाइम पर ही आने वाला है तो यह सबसे बड़ी sale है flip card की उसके बाद जो दूसरी सबसे बड़ी sale होती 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 दिवाली sale यह दोनों sale में आपको थोड़ा active रहना है और शुरू से ही plan करना आपने start करना है 2024 के लिए तो आपने planning शुरू करी दी होगी उसके बाद आपने बड़ी sales के लिए और बड़े level पर plan शुरू करने है चलिए उसके बाद जैसी यह big billion day sale खतम होगा 5 दिन 6 दिन 8 दिन का रहता है अलग- उसके बाद BDS sale शुरू हो जाती है यह दो पार्ट में होती ही BDS मतलब दसेरा sale और एक big दिवाली sale expected date आप देख सकते हैं 20 October से लेके 24 October दिवाली का अगर मैं बात करूँ तो 1 November से लेके 6 November तक expect किया जा रहा है उसके बाद अगें mobile के लिए एक sale डाली है फिलिपकाट ने 2024 के sale grand home appliances sale event 24 November से लेके 28 November तक तो यह अब हम 2024 के November तक आ गए है आई मतलब मैं एक बहुत स्ट्रॉंग तरीके से बोल सकता हूँ कि 2024 बहुत बहुत बहतर रहने वाला है marketplace selling या online selling के purpose से और मुझे यह लगता है कि without GST selling भी आ सकता है फिलिपकाट ये एंड Amazon पर जो अभी तक नहीं आया कि मीशो ने स्टार्ट कर दिया है यहां भी आ सकता है तो आप अपना 2024 के लिए आपने प्लैन करा है यह नहीं करा है आप मुझे कॉमेंट में ज़रू बताने यह बहुत ज्यादे इंपोर्टन है आपने लिखना है यह नौट प्लैंड अगर प्लैंड है तो वैल और है प्लैन करिए या आप मेरे टीम को कांटेक करके फ्री अप प्लैनिंग ले सकते कस्टमाइस प्लैनिंग हम लोग देते राइट उसके बाद होम अप्लाइंस सेल अगेन तली यह तो हो गया था दिसंबर में हम अगेन आ जाते हैं उसके बाद एंड आप सीजन सेल तरदिय नर्म से तर इस हो गया एक बार कप्योंट पेंस परर में में पिछे आप देखोगेगेMr में धूधानिक करने में कियोंकि ऑदिटिंग में नहीं करता कि और उसमें डेट मेंने जो है वो अनाउंस करी है वो एडिट कर दी राइट चले यहाँ पर देख लेते हैं हमारा चला गया था यहाँ पर बेस्ट आप सीजन सेल चला गया बॉस सेल आपने सुना होगा यह वाला तो इसकी डेट जो है 28 नॉमबर से 24 से 28 नॉमबर एक्सपेक्ट की जारी अगें गैजट सेल फिर लैक फ्राइडे सेल 24 नॉमबर से 30 नॉमबर लैक फ्राइडे की भी सेल इंडिया में उतनी नहीं चलती बट आउट आप इंडिया बहुत ज्यादा चलती है फिर अगें एंड आप सीजन सेल साथ दिसेंबर से लेके 31 सोर 12 दिसेंबर तक उसके जल्दी आ गई है आपने देखा होगा भी आ चुकी है बट दोजार 24 में ये थोड़ा लेट आएगी ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है और एड़ दी एंड ग्रेंड गैजट सेल 29 दिसेंबर 231 वट्सप चैनल पर मैं आपको इसका लिंक शेर कर दूँगा चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिलकुल मत भूलना और अगर हेलफुल रही है वीडियो तो हेलफुल कॉमेंट कर देना तिल रेन थैंक्यू वेरी मच येप सेलेगान फ्लेप का